अस्सलामुअलैकुम friend, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए एक विंटर स्पेशल क्रीम का रिव्यू लेके आई हूँ, लेकिन उसके पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बाजू में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, आज आपके लिए मैं लेके आई हूँ नोवा आयुर्वेदिक क्रीम। ये इस तरह का इसका कार्डबोर्ड का पैकेजिंग है, इस पर लिखा है नोवा सिंस 1935। ये 1935 से है ये क्रीम। ओके, तो फ्रेंड बेसिकली आप सोच रहे होंगे ये क्रीम विंटर स्पेशल क्यों बोल रही हूँ। जिस तरह से हम नाइट में हमारी स्किन विंटर में फट जाती है तो हम क्या करते हैं, वैसलीन या कोई पेट्रोलियम जेली या कोल्ड क्रीम यूज़ करते हैं। तो उसके जगह पे ये क्रीम बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है एंड आयुर्वेदिक है। आपकी स्किन को ये रिपेयर भी करती है, आपकी खटी फटी स्किन है उसको भी रिपेयर करती है, ये आपकी स्किन को एक ग्लो देती है, फेयरनेस इफेक्ट देती है। ओके, एंड इसके जो इंग्रेडिएंट्स है वो है मंजिष्ठा 0.2%, अम्रगंधी, गुगुल लीफ, निम्बा एंड सौरभा निम्बा, पेट्रोलियम जेली। ओके, और ये जो है इसकी क्वांटिटी है 27 ग्राम और इसका MRP है 52 रुपीज़। ओके, और ये इस तरह के कार्डबोर्ड पैकेजिंग में आती है, आप देख सकते हैं। ओके, मैं इसे अब आपको ओपन करके बताती हूँ। इस तरह की ग्लास की बॉटल में आता है, कांच की बॉटल में, और उसके साथ एक पर्ची आती है। ओके, तो पहले देखते हैं इस पर क्या लिखा हुआ है। तो फ्रेंड देखते हैं इस पर क्या लिखा है। Nova ayurvedic cream. Nova ayurvedic cream को जड़ी बूटियां, पत्तियों, तनों और जड़ों के गुणकारी खूबियों से ख़ासतौर से बनाया गया है, जो कि त्वचा पर असर करते हुए उसे सामान्य बनाता है, रिपेयर करता है, घावों को भरता है और उसमें एक नई जान जगाता है। यहाँ खुश्क, रूखी, पपड़ीदार, फटी हुई त्वचा, खुजली, एक्जिमा और रैश पर इलाज करते हुए उसे फिर से सामान्य, स्वस्थ और रूप दिलाता है। या फटी हुई एड़ियाँ तथा छोटी मोटी कटन, खरोंचों के घाव को शीघ्रता और असरदार तरीके से इलाज करता है। यहाँ रूखी तथा पपड़ीदार त्वचा को कुछ समय समस्या जैसी कि सोराइसिस, इस्थियोसिस वाल्गारिस तथा एटपिक का एक असरदार उपचार है। हमारे आयुर्वेदिक फॉर्मूले का त्वचा पर उपचार करने की अद्भुत शक्तियाँ को आजमा कर देखिए, ये इस पे लिखा है। तो फ्रेंड्स, ये रियल में वर्क करता है, बहुत अमेजिंग वर्क करता है ये क्रीम। अगर आपकी एड़ियाँ कटी फटी है तो तब भी आप इसे अप्लाई कीजिए।
आपकी जो एड़िया की कटन फटन है, आप खुद देखोगे 1 वीक में आपकी एड़िया एकदम स्मूथ हो जाएंगी। आपको अगर कहीं घाव के निशान है आपकी स्किन पे, तब इसे आप अप्लाई कीजिए, वो भी रिपेयर हो जाते हैं। आपकी अगर स्किन बहुत ज़्यादा रुकी है, ड्राई है, तब भी आप इसे यूज़ कर सकते हो, उसका ड्राइनेस कम हो जाता है। डेफिनेटली आपके स्किन को ये ग्लो देता है। आपको इसे कंटिन्यूअस अगर आप इसे यूज़ करते हो तो आपको एक फेयरनेस इफेक्ट भी दिखाई देता है आपकी स्किन पे। और ये बिल्कुल पूरी तरह से नेचुरल है, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से मिलके बना हुआ है। तो फ्रेंड अभी देखते हैं इसका टेक्सचर कैसा है और मैं बताती हूँ इसे आपको यूज़ किस तरह से करना है। ऐसा ग्रीन कलर का है ये क्रीम, देख सकते हो आप, देख सकते हो, आपको अगर दिखाई दे रहा हूँ लाइट ग्रीन। ओके, मैं इसे आपको अप्लाई करके बताती हूँ, देख सकते हो। ओके फ्रेंड, ये जो है nova cream, ये अप्लाई करने के बाद आपको, आप वैसलीन अप्लाई करते हो अगर आपके फेस पे या स्किन पे, तो जिस तरह से आपको थोड़ा ऑयली ऑयली लगता है, जैसा कि आपने देखा, इसे अप्लाई करने के बाद आप जिस तरह से वैसलीन अप्लाई करते हो उस तरह से आपकी स्किन के ऊपर आपको एक थोड़ा ऑयलीनेस दिखता है। तो आप बोलोगे कि वैसलीन से भी स्किन रिपेयर होती है, इससे भी होती है, लेकिन इसमें क्या अच्छी बात है वैसलीन के कंपैरिजन में। फ्रेंड्स, ये आयुर्वेदिक है, नेचुरल इससे बना हुआ है, जड़ी बूटी या इसमें मिली हुई है, तो जिससे क्या होता है आपकी स्किन पे अगर रैशेस है तो उसका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। आपका फेस विंटर में कट जाता है, फट जाता है, तब उसके भी ये रिपेयर करता है। आपकी कटी फटी एड़ियाँ हैं उसको भी ये पूरी तरह से रिपेयर कर देता है। आपके स्किन पे ग्लो देता है, फेयरनेस देता है ये। तो इसे यूज़ किस तरह से करना है, अभी तो विंटर चल रहा है तो आप इसे बहुत, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आपको इसे रोज़ रात में, नाइट में अप्लाई कर देना है, आपके फेस पे रहने देना है, सुबह वॉश कर लेना है। तो आप कुछ ही दिनों में देखोगे अगर आपकी एड़िया फटी है तो आपको वहाँ पे इसे अप्लाई करना है, रात भर रहने देना है, सुबह वॉश कर लीजिए। तो आप कुछ दिनों में देखोगे कि आपकी कटी फटी एड़ियाँ एकदम स्मूथ हो जाएंगी, घाव के निशान है उसको भी वो ठीक, ये ठीक कर देता है। आपकी स्किन फट गई है उसे भी ये ठीक कर देता है। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा है ये नोवा की क्रीम। तो मुझे पर्सनली ये बहुत ज़्यादा पसंद आया है। तो फ्रेंड्स, अगर आप कोई नाइट में विंटर में कोल्ड क्रीम परचेस करना चाहते हो या कुछ अच्छा पेट्रोलियम जेली ढूंढ रहे हो तो नोवा is very best. तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का review about Nova Ayurvedic cream. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.